हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल। मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ नॉलेज मंत्रा के एक और नए और अमेजिंग एपिसोड में। हमारी दुनिया में बहुत से अजीबो-गरीब रहस्य से भरी पड़ी है। मानव को हमेशा ही इनके बारे में जानने और इनको सुलझाने की जिज्ञासा रही है। इस जिज्ञासा के चलते मनुष्य ने बहुत से रहस्यों पर से पर्दा उठा तो दिया है, वहीं अब भी बहुत सारे ऐसे रहस्य हैं जो अनसुलझे हैं। इन रहस्यों को मनुष्य ने सुलझाने के कई प्रयास भी किए, लेकिन आज तक ये अनसुलझी गुत्थी बनी हुई है। ऐसी एक जगह है जहाँ एक छोटे से छेद में आधी नदी समा जाती है, लेकिन आज तक इस बात का किसी को पता नहीं चल पाया है कि आखिर नदी का इतना पानी कहाँ जाता है। तो आइए जानते हैं इस बारे में हमारे फैक्ट नंबर वन में। कुदरत की बनाई इस दुनिया में असंख्य छुपे पड़े हैं। इंसानों में इनके बारे में जानने और इनको सुलझाने की जिज्ञासा हमेशा से ही रही है, जिस कारण मनुष्य ने बहुत से रहस्यों पर से पर्दा उठा दिया है। तो ये अब भी बहुत से रहस्य अनसुलझे हैं, लेकिन आज भी कई रहस्य है जो इंसानों के लिए अबूझ पहेली बनी हुई है। ऐसी एक जगह है जहाँ एक छोटे छेद में आधी नदी समा जाती है, लेकिन आज तक इस बात का पता नहीं चल पाया कि आखिर नदी का इतना पानी कहाँ जाता है। ये रहस्यमय जगह है अमेरिका का एक झरना, जहाँ बने हुए इस छेद को द डेविल्स केटल नाम से जाना जाता है। इस छेद में नदी का पानी आधा समा जाता है, लेकिन आज तक दुनिया का कोई भी वैज्ञानिक और विज्ञान यह पता नहीं कर पाया कि आखिर पानी कहाँ जाता है। यह जगह अमेरिका में सुपीरियर लेक के उत्तरी किनारे पर मिनेसोटा से जज सी आर मैग्नेसी पार्क है। ये झरना बहुत ही खूबसूरत होने के साथ ही रहस्य से भी भरा हुआ है। जैसे कि इसका नाम है डेविल्स कैटल, इसका मतलब है शैतान की कड़ाही। इस अद्भुत झरने को लेकर लोगों में तरह-तरह की चर्चाएं हैं। इस झरने का स्रोत ब्रुल नदी का पानी है। जंगल में झरने का पानी घुमावदार सक्रिय चट्टानी रास्तों से नीचे की ओर गिरता है और ऊंचाई से गिरते हुए झरने का पानी छेद में समाने के बाद आखिर जाता कहाँ है, ये आज तक पता नहीं चला है। इसका पता लगाने के कई प्रयास किए गए, लेकिन ये अभी तक अनसुलझा रहस्य है। साड़ी का नाम आते ही भारतीय नारी का पूरा व्यक्तित्व नजरों के सामने उभर आता है। साड़ी भारतीय स्त्री का मुख्य परिधान है। साड़ी जो आज विदेशों में भी खूब पसंद की जा रही है। भारतीय आई विदेशी मेहमान भी साड़ी पहनकर भारतीयता का एहसास करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि साड़ी का इतिहास क्या है, किसने साड़ी की खोज की थी और साड़ी कब से पहनी जाती है? अगर नहीं जानते हैं तो आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर टू में।
साड़ी शायद विश्व की सबसे लंबी और पुराने परिधानों में से एक है। इसकी लंबाई सभी परिधानों से ज्यादा है और यह एक तरह से कहे तो आदिकाल से भारतीयता की पहचान भी है। यह लगभग पाँच से छह गज लंबी होती है और यह ब्लाउज या चोली और पेटीकोट के साथ पहनी जाती है। वहीं महाराष्ट्र में नौ गज की साड़ी पहनने का रिवाज है। साड़ी के इतिहास पर नजर डालें तो इसका उल्लेख वेदों में मिलता है। यजुर्वेद में सबसे पहले साड़ी शब्द का उल्लेख मिलता है। वहीं ऋग्वेद की संहिता के अनुसार यज्ञ या भवन के समय पत्नी को साड़ी पहनने का विधान है, ऐसा कहा गया है। धीरे धीरे यह भारतीय परंपरा का हिस्सा बनती गई और आज भी साड़ी भारत की अपनी पहचान है। पौराणिक ग्रंथ महाभारत में द्रौपदी के चीरहरण का प्रसंग है, जब क्रोध में आकर दुर्योधन ने दूत क्रीड़ा में द्रौपदी को जीतकर उसकी अस्मिता को सार्वजनिक चुनौती दी थी, तब भगवान श्री कृष्ण ने साड़ी की लंबाई बढ़ाकर उसकी रक्षा की थी। इससे यह पता चलता है कि साड़ी केवल पहनावा ही नहीं तो स्त्री के लिए आत्म कवच भी है। पुरातन काल से चली आ रही पारंपरिक परिधान साड़ी आज तरह तरह के रंगों, डिजाइनों में उपलब्ध है। वक्त के साथ इसमें बदलाव होते गए। दूसरी शताब्दी में पुरुषों और स्त्रियों के ऊपरी भाग को अनावृत दर्शाया गया है। इसमें बारहवीं शताब्दी तक कोई खास परिवर्तन नहीं हुआ। क्योंकि साड़ी का धर्म के साथ विशेष जुड़ाव रहा है, इसलिए बहुत सारे धार्मिक परंपरागत कला का इसमें समावेश होता गया और रंग डिजाइन बदलते गए। धर्म और रंग का सामाजिक प्रभाव भी साड़ी पर साफ देखा जा सकता है। जहां पहले सामाजिक रीति रिवाज के अनुसार विवाहित महिलाएं रंगीन और डिजाइनर साड़ी पहनती थी और विधवाओं को पहनने के लिए सफेद रंग की साड़ी दी जाती थी, उन्हें रंगीन समझा जाता था। समय के साथ परंपराएं भी बदली है।
चॉकलेट का नाम सुनते ही बड़े छोटे सभी के मुंह में पानी आना शुरू हो जाता है। चॉकलेट खाना आमतौर पर हर किसी को पसंद होता है, खासकर लड़कियों को तो चॉकलेट बहुत पसंद होती है। क्या आप जानते हैं कि चॉकलेट टेस्टी होने के साथ-साथ बहुत हेल्दी भी होती है? दिल से लेकर वजन कम करने तक हर जगह इसका असर देखा जाता है। अगर इस बारे में आप नहीं जानते हैं तो आइए जानते हैं इस बारे में हमारे फैक्ट नंबर थ्री में।
वजन बढ़ने के डर से बहुत लोग चॉकलेट पसंद होते हुए भी नहीं खाते। अगर आप भी ऐसा सोचते हैं तो यह सोच को अब बदल दें, क्योंकि ज़्यादा चॉकलेट खाने से वज़न बढ़ता है, लेकिन अगर आप चॉकलेट की मात्रा कम लें तो इससे आपका ज़्यादा वज़न नहीं बढ़ेगा, बल्कि यह आपके शरीर को अनेक तरह से फ़ायदा पहुंचाएगा। डार्क चॉकलेट में एंटीऑक्सीडेंट के साथ-साथ कई तरह के ऐसे ज़रूरी तत्व पाए जाते हैं जो आपके दिमाग से लेकर दिल तक हेल्दी रखने का काम करते हैं।
आइए जानते हैं डार्क चॉकलेट खाने से हमारे शरीर को कौन-कौन से फायदे मिलेंगे। तो चॉकलेट में पाए जाने वाला फ्लेवोनॉल एक बेहतरीन एंटी एजर के रूप में काम करता है। यह हमारी बढ़ती उम्र के लक्षणों को जल्दी नहीं आने देता है। इससे स्किन जवान नजर आती है। आजकल फेशियल वैक्सीन पैक और चॉकलेट बात चलन में है। चॉकलेट में पाए जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट हमारी त्वचा को तरोताजा रखने में मदद करता है। यदि आप चॉकलेट का सेवन करें तो जल्दी रिंकल्स की टेंशन से फ्री हो सकते हैं। कई अध्ययनों में पाया गया है कि जो वयस्क नियमित रूप से चॉकलेट खाते हैं उनका बॉडी मास इंडेक्स चॉकलेट न खाने वालों की तुलना में कम रहता है। इससे वजन को घटाने में मदद मिल सकती है। डार्क चॉकलेट खाने से डिप्रेशन दूर होता है। इसमें पाए जाने वाले ऑक्सीडेटिव तनाव पैदा करने वाले हार्मोन को नियंत्रित करते हैं, जिससे तनाव कम होता है। चॉकलेट में सेरोटोनिन पाए जाने के कारण यह हमारे दिमाग को तरोताजा रखता है और तनाव और डिप्रेशन को हावी नहीं होने देता। डार्क चॉकलेट में स्ट्रेस को कम करने का विशेष गुण पाया जाता है।
नॉलेज मंत्रा के आज के इस एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर मुलाकात होगी आपसे नॉलेज मंत्रा के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।